Just look at it sir. Zero to hundred in five seconds flat.
Really?
आपकी है?
तुम्हें भी अपने बुढ़ापे में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है तो अभी से नेशनल पेंशन सिस्टम में इन्वेस्ट करो।
नेशनल पेंशन सिस्टम ये साठ की उम्र तक पैसे बचाता और बढ़ाता है और फिर उन्हीं पैसों को हर महीने सैलरी की तरह आप तक पहुँचाया जाता है।
One eight zero zero one one zero seven zero eight.
और website?
W W W dot P F R D A dot O R G dot I N. National pension system में इन्वेस्ट करने से टैक्स भी बचता है सर।
National pension system.
नमस्कार। आज़ादी के 75 साल पूरा होने के अवसर पर देश मना रहा है अमृत महोत्सव। और आज़ादी का मतलब है क्या? आज़ादी का मतलब है वित्तीय आज़ादी। आज़ादी का मतलब है कि आप किसी भी चीज़ के लिए दूसरों पर निर्भर न रहें। तो आज़ादी वास्तव में उस बूढ़े बाप या माँ से पूछिए जिसको अपनी बेटी की शादी के लिए, अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए, अपनों की मदद करने के लिए जीवन की साँझ में जब वो थोड़े से ऐसी स्थिति में नहीं रहते हैं कि वो काम कर पाएँ, कुछ न कुछ ऐसी पूंजी रहना बहुत ज़रूरी है जिसमें आप अपनों की मदद कर पाएँ। लेकिन उसके लिए तैयारी बहुत पहले से करनी पड़ेगी और इसीलिए वित्तीय सुरक्षा बहुत ही आवश्यक हो जाता है किसी की भी ज़िंदगी में। आज एक अक्टूबर एनपीएस दिवस, पहली बार देश में एनपीएस दिवस भी मनाया जा रहा है और इस मौके पर हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान हैं सुप्रतिम बंदोपाध्याय जी, जो कि पीएफआरडीए के चेयरमैन हैं। देश का जो पूरा का पूरा पेंशन सिस्टम इस वक्त है उसको रेगुलेट करने की जिम्मेदारी है। बहुत बहुत धन्यवाद सर वक्त निकालने के लिए।
धन्यवाद।
जो आज एक अक्टूबर को हम लोग एनपीएस दिवस मना रहे हैं, उसके पीछे की क्या सोच है और क्या अवधारणा, क्या संदेश आप देना चाहते हैं? आपने ये शुरुआत करने का क्यों फैसला लिया?
हाँ अजय जी, जैसे आपने भी बोला कि हम लोग इस साल जो है आज़ादी के अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो हम लोग भी सोचे कि उसमें हम लोग भी जुड़ जाएं पीएफआरडीए के, और हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग सोचे और यही हमारा निर्णय हुआ कि हम लोग हर घर में एक पेंशन स्कीम दे दें और उसका शुरुआत पहले अक्टूबर से करें, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मालूम भी नहीं होगा फर्स्ट अक्टूबर जो है ये international day for old persons है। तो आपने जो बोला इनिशियल स्टेज में कि वित्तीय आज़ादी, ये भी एक बहुत बड़ा आज़ादी होता है और हम लोग सोचे कि हमारे पेंशन स्कीम के माध्यम से हम लोग वो आज़ादी प्रदान करें।
सर, जब पहले पहले सोचा गया था कि देश में हर घर में एक बैंक का खाता होना चाहिए, लोगों को लगता था, बड़ा मुश्किल लगता था ये काम होगा कैसे, लेकिन आज हम देख रहे हैं कि जनधन खातों के ज़रिए हम 43 करोड़ से ज़्यादा जनधन खाते एक मिशन मोड में हमने काम शुरू किया और उसको हम पूरा कर पाए। 25 करोड़ अगर परिवार हैं और आप कह रहे हैं कि उस परिवार में हर परिवार में कम से कम एक पेंशन का खाता हो, अभी हम लोग कहाँ पे हैं और कितना समय हमें, कितनी दूरी तय करनी है?
अगर आप देखें हमारे आंकड़ा तो हमारे पास करीब करीब साढ़े चार करोड़ पेंशन का खाता है, चाहे वो एनपीएस हो चाहे वो एपीवाई हो, सब मिला के साढ़े चार करोड़ है। तो साढ़े चार करोड़ करीब करीब बीस परसेंट से थोड़ा कम, सेवनटीन एटीन परसेंट होगा। तो मतलब हम लोग को अभी बहुत आगे जाना है, बहुत काम आगे करना है।
सर, अभी हम लोग एनपीएस नेशनल पेंशन सिस्टम या फिर अटल पेंशन योजना की बात करें, बहुत सारे लोग ऐसे टर्म्स जानते नहीं हैं जो हमारे दर्शक हैं, जो गाँव में बैठे हुए हैं, उनको अगर पेंशन बोला जाए तो एक अवधारणा ये आती है कि सरकारी नौकरी के बाद हर महीने किसी को किसी के खाते में जो पैसे आते हैं उसको पेंशन कहते हैं। अगर कि, किसी को समझना हो एनपीएस है क्या, ये नई व्यवस्था क्या है, अगर कोई नया आदमी इसका हिस्सा बनना चाहता है तो वो क्या है, उन लोगों को समझाने के लिए।
हाँ, ये आपने सही कहा है कि बहुत दिन तक, इवन आज भी बहुत सारे लोगों में ये धारणा है, पेंशन मतलब है कोई सरकारी नौकरी करते हैं और वहाँ से उनको पेंशन मिलता है, क्योंकि बहुत दिन तक सिर्फ सरकारी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन थे जो पेंशन देते थे रिटायरमेंट के बाद। लेकिन अभी धीरे धीरे 2009 से जो है हम लोग इसको निजी क्षेत्र में इसको ओपन कर दिया है और कोई भी आज आके अपना पेंशन खाता खोल सकते हैं। ऐसा नहीं कि उनको कहीं नौकरी करना पड़ेगा और उनको एम्प्लॉयर एम्प्लॉई का रिलेशनशिप होना चाहिए। कोई भी चाहे वो अपना छोटा मोटा कुछ काम कर रहे हैं, अपना बिजनेस है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, कोई भी आके इसमें ज्वाइन कर सकते हैं और सिर्फ हज़ार रुपया दे के एक साल में अपना अकाउंट खोल सकते हैं। और उसके बाद जब जहाँ आपको इच्छा हो, अगर आपके पास थोड़ा ज़्यादा पैसा है, आप उसको इस अकाउंट में डाल दीजिए और हम लोग इसको इकट्ठा करते रहेंगे, इसके ऊपर हम लोग इसको निवेश करके इसको रिटर्न देते रहेंगे और धीरे-धीरे एक पूंजी जो है बन जाएगा आपके लिए और जो रिटायरमेंट के टाइम में आपके बहुत कम में आएगा।
तो आपने एक योजना का जिक्र किया सर, अटल पेंशन योजना, ये कैसे डिफरेंट है जो दूसरी, मतलब दो दो चीज़ें आपने बोली कि एक एनपीएस है और एक एपीवाई है, इसमें थोड़ा सा, क्योंकि लोग ये समझना चाहेंगे।
एक एपीवाई है। हाँ, अच्छा, एपीवाई क्या है? एपीवाई है एक गारंटीड पेंशन है, क्योंकि सरकार भी सोचे थे कि हम जो है अनऑर्गेनाइज्ड क्षेत्रों के लिए कुछ काम करें और इनको इनकरेज करने के लिए सरकार ने बोला कि अगर आप 18 से 40 साल के उम्र के हो तो आप आके इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें कंट्रीब्यूशन लेवल बहुत ही कम है। जैसे मैं एक उदाहरण आपको देना चाहता हूँ, कोई 18 साल में ज्वाइन कर रहा है और उनको 5000 का गारंटीड पेंशन चाहिए, क्योंकि इसमें लिमिट है 1000 से 5000 तक मंथली जो है पेंशन की, 5000 का गारंटीड पेंशन चाहिए, तो उसमें उनका मंथली कंट्रीब्यूशन जो है सिर्फ 210 रुपया है।
अरे वाह।
दो सौ दस रुपया दे के वो अपना खाता खोल सकते हैं। अगर एक हज़ार का चाहिए तो सिर्फ बयालीस रुपया है मंथली, वो दे के वो अपना खाता खोल सकते हैं और उसके बाद वो इन्वेस्ट होता रहेगा। लेकिन आपको इन्वेस्टमेंट में कितना रिटर्न आया इसके बारे में सोचना नहीं है, क्योंकि चाहे जो भी हो, मार्केट कंडीशन जो भी हो, उतार चढ़ाव जो भी रहे उसमें, आपको जब साठ साल उम्र हो जाएगा, जो भी गारंटेड पेंशन आपने चूज़ किया, चाहे पाँच हज़ार चूज़ किया तो पाँच हज़ार आपको मिलता रहे।
हम्म हम्म हम्म।
अगर आपके जितना पूंजी बनना चाहिए उतना पूंजी नहीं बना, बाकी जो है गवर्नमेंट के गारंटी से ये पैसा आपको दिया जाएगा।
हम्म।
तो ये एक बहुत ही अच्छा स्कीम है और हमको तो लगता है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए जिन लोगों को बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करने का अभी क्षमता नहीं है, कम से कम उन लोग एक अटल पेंशन योजना ले लें। बैंक में जाके अपने बैंक खाता से इसको लिंक करा सकते हैं और लिंक कराने से ऑटोमेटिकली हर महीना आपका अगर स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन उसमें रहे तो ये कट जाएगा पैसा, आपको चिंता की कोई बात ही नहीं है और हम लोग इसके ऊपर इन्वेस्ट करेंगे, रिटर्न देते रहेंगे।
Just look at it, sir. Zero to hundred in five seconds flat.
Really?
आपकी है?
तुम्हें भी अपने बुढ़ापे में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है तो अभी से नेशनल पेंशन सिस्टम में इन्वेस्ट करो।
नेशनल पेंशन सिस्टम ये 60 की उम्र तक पैसे बचाता और बढ़ाता है और फिर उन्हीं पैसों को हर महीने सैलरी की तरह आप तक पहुँचाया जाता है।
One eight zero zero one one zero seven zero eight W W W dot P F R D A dot O R G dot I N.
और website?
National pension system में इन्वेस्ट करने से टैक्स भी बचता है सर।
National pension system.
तो आप कह रहे हैं सर कि दो सौ दस रुपये मान लीजिए हर महीने कोई अपने बैंक से अटल पेंशन योजना के अकाउंट में डालना शुरू करता है तो पाँच हज़ार रुपये उसको पेंशन मिलना शुरू होगी साठ साल के बाद में। ये परिवार में केवल एक व्यक्ति को अलाउड है या फिर अगर मान लीजिए चार लोगों का परिवार है, चार एडल्ट हैं वहाँ पे, तो वो चारों अपना अपना खाता खोल सकते हैं जाकर के एपीवाई का?
नहीं नहीं, ये आपने बहुत ही अच्छा एक प्रश्न पूछा। ये हर जो है एडल्ट आदमी अठारह से चालीस साल की उम्र में कोई भी खोल सकता है। एक फैमिली में कितना अकाउंट है इसका कोई लिमिटेशन नहीं है। नॉर्मली क्या है, गवर्नमेंट का स्कीम और जहाँ गारंटी होता है वो लोग बोलते हैं कि चाहे मतलब एक फैमिली में एक से ज़्यादा नहीं हो सकता है, या बहुत ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो हस्बैंड वाइफ छोड़ के नहीं हो सकता है। लेकिन यहाँ अगर चार लोग हैं जिनका उस एज ग्रुप में है उनका एज, तो उन्होंने आके खाता खोल सकते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
आपने बार बार रिटर्न शब्द का इस्तेमाल किया, वो रिटर्न कैसे देते हैं आप लोग? क्या स्ट्रक्चर है इस पेंशन फंड रेगुलेशन का?
ये है एनपीएस का स्कीम जो है नेशनल पेंशन सिस्टम। इसमें क्या है ना, कोई गारंटी नहीं है। आप आइए, आप अपने हिसाब से जो आपका क्षमता है उस हिसाब से आप इसमें पैसा डिपॉजिट कीजिए, चाहे वो ईयरली कीजिए, हाफ ईयरली, कोई भी मोड में साल में जितना बार हो सके आप कर सकते हैं। मिनिमम आपको हज़ार रुपया करना है, मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं है।
तो इस हिसाब से आप करते जाइए और आपकी पैसा जो है हम इन्वेस्ट करेंगे, कहाँ करेंगे उसका भी डिसीजन आप ही के ऊपर है।
अच्छा।
हमारे नॉर्मली इन्वेस्टमेंट तीन तरह का होता है, एक इक्विटी फंड में होता है, एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी फंड में होता है, एक कॉर्पोरेट बॉन्ड फंड में होता है। अगर आप रिस्क लेने के लिए इच्छुक है, क्योंकि इक्विटी थोड़ा रिस्की है लेकिन उसमें रिटर्न भी ज़्यादा आता है, तो आपके पास टाइम ज़्यादा है, यंग है, आप चाहते हैं कि ना मैं थोड़ा इक्विटी में ज़्यादा लगाऊं, आप 75% आपके फंड जो है, मतलब सौ रुपया में आप पचहत्तर रुपया तक इक्विटी में लगा सकते हैं।
हम्म।
लेकिन अगर आप सोचते हैं कि भाई नहीं, हम इतना ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते हैं, आप इक्विटी घटा दीजिए। आप इक्विटी अगर नहीं चाहते हैं तो उसको ज़ीरो परसेंट कर दीजिए, हंड्रेड परसेंट आप गवर्नमेंट बॉन्ड में दे दीजिए जो गवर्नमेंट का सॉवरेन गारंटी के साथ आता है, और उसमें कोई आपका क्रेडिट रिस्क कुछ नहीं है। बहुत ही सेफ इन्वेस्टमेंट है, सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट है तीनों में से। और बीच वाला है जो अगर आप मीडियम टाइप का रिस्क लेना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत कॉर्पोरेट बॉन्ड में डालिए, कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटी में डालिए।
आप उसका मिक्स्ड कर दीजिए।
तो डिसीजन आपके ऊपर है, ये नहीं कि हम आपके लिए डिसीजन ले लेंगे या कोई फिक्स्ड फंड है उसी में आपको डालना है, ऐसा नहीं। तो बहुत ही फ्लेक्सिबिलिटी है इसमें, और जब भी चाहे आपका ओरिजिनल जो डिसीजन था उसको आप चेंज कर सकते हैं। नहीं मैं इक्विटी में अभी ज़्यादा बढ़ाना चाहता हूँ, आप बढ़ा दीजिए, लेकिन वही 75 परसेंट लिमिट तक। जबकि कॉर्पोरेट बॉन्ड और गवर्नमेंट सिक्योरिटी में ऐसा कोई लिमिट नहीं है, आप चाहें तो शत प्रतिशत जो है उसमें लगा सकते
सर, आपने अटल पेंशन योजना का जिक्र किया जिसमें आपने कहा कि सरकार एश्योर्ड पेंशन का एक प्रोडक्ट है जिसको सुनिश्चित कर रही है एक हज़ार से पाँच हज़ार रुपये तक का एक, और वो जो निचले पायदान पे लोग हैं जो ज़्यादा कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते हैं उनके लिए एक बहुत अच्छी स्कीम। फिर आपने एक जिक्र किया एनपीएस का जिसमें जो थोड़ा रिस्क ले सकता है वो अलग अलग श्रेणी में जाकर के रिटर्न जनरेट कर सकता है। लेकिन क्या आपका अपना एश्योर्ड रिटर्न का कोई प्रोडक्ट भविष्य में आने की उम्मीद है जिस पर आप काम कर रहे हैं?
हैं। इसके ऊपर हाँ हम लोग काम कर रहे हैं। और एक्चुअली ये एश्योर्ड रिटर्न स्कीम जो है ये बहुत ही एक डिफ़िकल्ट स्कीम है, इसलिए क्योंकि एक तरह देखिए हम लोग का मार्केट रिलेटेड इन्वेस्टमेंट है, जबकि पैसा हम लोग मार्केट में डालते हैं और मार्केट में इतना वोलेटिलिटी है, इसको देखते हुए उसके अंदर भी एक गारंटी देना एक बहुत आसान काम नहीं है और इस तरह का प्रोडक्ट शायद ही हमारे देश में अभी तक नहीं आया है। तो इसीलिए हम लोग कुछ एक्चुरियल फर्म्स के साथ बात किए थे, इसका आरएफपी फ्लोट किया गया था। दो तीन कंपनी से हम लोग का इंटरेस्ट भी मिला है, अभी उनके साथ हम लोग का चर्चा चल रहा है और उसके बाद जो फाइनल जो सिलेक्शन होगा बोर्ड के अप्रूवल के ज़रिए उनको हम लोग ये काम देंगे। उनका क्या काम दिया जाएगा, उनको बताया जाएगा कि भाई पहले तो आप जो है एक वर्केबल स्कीम जो है इसको लॉन्च करिए।
और जो हमारे पेंशन फंड मैनेजर्स उसको मैनेज करेंगे और उसमें एक फाइनाइट अमाउंट ऑफ रिटर्न बताया जाएगा, आपको इतना रिटर्न इसमें मिलेगा ही मिलेगा इरिस्पेक्टिव ऑफ मार्केट कंडीशन। तो अभी वो देखा जाए किस तरह का प्रोडक्ट आता है, क्योंकि हम लोग भी इसके बारे में बहुत ज़्यादा मतलब डिटेल में जो हम लोग थोड़ा बहुत देखे हैं, फॉरेन कंट्रीज़ में इस तरह का एक्सपेरिमेंट किया गया है। तो आ, हो सकता है छः से आठ महीने के अंदर कुछ ना कुछ प्रोडक्ट आ जाए। हम लोग भी उम्मीद रखते हैं जितना जल्दी इसको ले आए पर।
Just look at it, sir. Zero to hundred in five seconds flat.
Really?
आपकी है?
तुम्हें भी अपने बुढ़ापे में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है तो अभी से नेशनल पेंशन सिस्टम में इन्वेस्ट करो।
नेशनल पेंशन सिस्टम ये 60 की उम्र तक पैसे बचाता और बढ़ाता है और फिर उन्हीं पैसों को हर महीने सैलरी की तरह आप तक पहुँचाया जाता है।
One eight zero zero one one zero seven zero eight W W W dot P F R D A dot O R G dot I N.
और website?
National pension system में इन्वेस्ट करने से टैक्स भी बचता है सर।
National pension system.
तो सर ये क्या न्यू फंड ऑफर होगा? एक तरह से अगर हम समझना चाहें म्यूचुअल फंड की भाषा में बिल्कुल नया फंड होगा जिसमें आप नया कंट्रीब्यूशन इनवाइट करेंगे और सात आठ महीने तो मतलब हम नए फाइनेंशियल ईयर में समझें कि ये प्रोडक्ट आप लेके आ सकते हैं।
हाँ, new fund offer of course इस तरह का वर्ड हम लोग यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन आप जो बोले हैं सही है कि ये कम्प्लीटली एक नया स्कीम होगा और उसमें हम लोग एग्जिस्टिंग कस्टमर को शिफ्ट होने देंगे नहीं देंगे ये भी थोड़ा चर्चा की बात है। लेकिन जो भी आए एक चीज़ तो डेफिनेट रहेगा उसमें, अगर आपको गारंटी चाहिए तो आपको एक पर्टिकुलर टर्म के लिए इस स्कीम के साथ हाँ लॉक इन रहना पड़ेगा ऑब्वियसली, क्योंकि लॉक इन के बिना एक गारंटी देना बहुत मुश्किल है।
लॉक इन रहेगा कह रहे हैं
इवन एपीवाई में देखिए लॉक इन है, इसीलिए हम लोग गारंटी दे पा रहे हैं।
सर। अब आपने लॉक इन की बात किया, साठ साल तक मेरे ख्याल से आपको कंट्रीब्यूट करते रहना होगा और उसके बाद आप आ, किसी और बीमा कंपनी से जाके एनुइटी खरीदेंगे। अब ये समझने की हम कोशिश कर रहे हैं कि पेंशन देगा कौन, पेंशन देने की जिम्मेदारी किसकी है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, क्योंकि वो लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। एनपीएस चलिए एक स्ट्रक्चर में पैसा लगाने का तो समझ में आ गया, वो जो विड्रॉल है वो किस तरह से होंगे, वो कैसे काम करेगा?
अभी जो है, अभी तक जो हमारे एक्ट में कहा गया कि कोई भी रिटायर होंगे तो उनको कम से कम जो कॉर्पस है उसका 40 परसेंट आपको एनुइटी लेना पड़ेगा।
रिटायर मतलब साठ साल के बाद, ठीक है, उसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं साठ साल के ऊपर?
साठ साल के बाद, साठ साल के बाद। हाँ, अभी जो है हम लोग पहले था सत्तर साल तक कंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन लोगों का लॉन्जिविटी देखते हुए हम लोग इसको सेवेंटी फाइव तक एक्सटेंड किया, अभी हाल ही में एक्सटेंड किया। सिर्फ उतना ही नहीं, एंट्री एज जो सिक्सटी फाइव तक था मैक्सिमम उसको सेवेंटी तक एक्सटेंड किया।
अच्छा,
और आपको सुन के बहुत तजुब होगा जब हम लोग ने ओपन किया उसके मतलब पंद्रह बीस दिन के अंदर करीब करीब 400 नया एप्लीकेशन आया, जिन लोग का एज हाँ 66 से 70 के बीच में है।
मतलब सेवेंटी इयर्स के। हाँ,
मतलब इस
तो उनके पास तो केवल पाँच साल होंगे कंट्रीब्यूट करने के।
उनके हाँ अगर 70 है पाँच साल, अगर 66 है तो नौ साल।
है ना? अच्छा,
तो लेकिन इस एज में भी लोगों में इतना इंटरेस्ट है पेंशन के बारे में, देख के हम लोग को भी बहुत अच्छा लगा।
इंटरेस्ट आना, अच्छा,
तो जो प्रश्न आप पूछे थे साठ साल के बाद क्या होगा, कम से कम फोर्टी परसेंट उनको एनुइटाइज करना ही है, कम से कम।
कम से कम।
तो मतलब अगर तीस लाख का टोटल कॉर्पस बना तो उसमें से बारह लाख आपको एनुइटाइज करना पड़ेगा। एनुइटाइज करने का मतलब है वो बारह लाख बारह लाख लेके आपको कोई एक इंश्योरेंस कंपनी के पास जाना पड़ेगा। कौन सा इंश्योरेंस कंपनी? जिनको हम लोग एम्पैनल किया है पीएफआरडीए में कि आप एनुइटी दे सकते हैं। इन लोग actually IRDA controlled insurance company है। इनका प्रोडक्ट भी जो एनुइटी प्रोडक्ट है वो भी आईआरडीए का अप्रूव किया हुआ है। तो हम लोग जो है इनके सारे डेटा जैसे ये चूज़ करेंगे कौन सा एनुइटी सर्विस प्रोवाइडर, कौन सा इंश्योरेंस कंपनी इनका चॉइसेबल इंश्योरेंस कंपनी है, उस कंपनी में हम लोग वो फंड ट्रांसफ़र कर देंगे, बारह लाख जो भी हो। और उसके बाद उनको ऑप्शन देना पड़ेगा कि कौन टाइप का एनुइटी लेंगे। एनुइटी हर तरह का होता है, कोई लाइफ एनुइटी होता है, मतलब जब तक पेंशनर ज़िंदा है तब तक है एनुइटी, उसके बाद और कुछ पैसा लौट के नहीं आएगा।
हम्म हम्म।
और कुछ ऐसा है कि जब तक पेंशनर ज़िंदा है तो उनको तो पैसा मिलेगा ही मिलेगा, उसके बाद जो है डिपेंडेंट को इक्विवेलेंट अमाउंट मिलेगा, और डिपेंडेंट को मतलब स्पाउस, नॉर्मली स्पाउस के डेथ के बाद जो है पूरा जो पैसा से उन्होंने फोर्टी परसेंट से एनुइटी खरीदा था वो पूरा पैसा फैमिली को लौट के जाएगा। इस तरह का भी है। लेकिन क्या है कि अगर कोई ये चाहता है कि हम लाइफ टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा एनुइटी लें, हमारा पैसा नहीं लौटने से भी चलेगा, उनको लाइफ एनुइटी लेना चाहिए ताकि उनका रेट ऑफ एनुइटी ज़्यादा होगा। लेकिन उसमें डाउन साइड एक ही है कि कोई पैसा फैमिली के पास लौट के नहीं आता है।
उसमें ठीक है। अब एन्युटी जो फोर्टी परसेंट का सर आपने बोला, क्या उसको हम एक्सटेंड करके हंड्रेड परसेंट तक भी जा सकते हैं? क्या ये ऑप्शन है? और दूसरा ये कि जो अलग अलग इंश्योरेंस कंपनीज हैं जहाँ से एन्युटी मिलेगी, तो अलग अलग कंपनियों के पास जाने से क्या मेरे पेंशन पे अलग अलग इम्पैक्ट पड़ेगा क्या? ये मैं समझना चाहता हूँ, या सभी को मैंडेट एक जैसा है?
नहीं, ये ये बहुत ही अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा, क्योंकि ये देखिए कि हमारे स्कीम में जो है मिनिमम फोर्टी परसेंट आपको एनुइटी लेना है। इसका मतलब ये नहीं कि फोर्टी परसेंट ही लेना है, आप चाहें तो आपके हंड्रेड परसेंट कॉर्पस जो तीस लाख का उदाहरण मैंने दिया था, तीस लाख का पूरा अमाउंट जो है आप पेंशन ले सकते हैं। ऐसा भी किसी के पास हो सकता है कि उनके पास साठ साल की उम्र में दूसरा जगह से पेंशन आए, कि शायद उनके एम्प्लॉयर की तरफ से कुछ पेंशन आए, या जिन लोग एम्प्लॉयमेंट में हैं उन लोग के पास क्या हो जाता है ना, कुछ ग्रेचुइटी का पैसा, लीव एनकैशमेंट का पैसा, जीपीएफ का पैसा, बहुत सारे कुछ आ जाता है। ऐसा आ, उनको नहीं चाहिए कि भाई हमको अभी एक सिक्सटी परसेंट हाँ वन टाइम पेमेंट चाहिए, तो उन लोग हंड्रेड परसेंट उनका कन्वर्ट कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऑब्वियसली उसमें जो है उनका पेंशन क्वांटम काफ़ी बढ़ जाएगा, ये हो सकता है। दूसरा है डिफरेंट एन्युटी सर्विस प्रोवाइडर के बारे में पूछा आपने। हाँ, इसलिए हम लोग जो है ना, हमने अपनी वेबसाइट में उसको रख दिया कि आप annuity service provider A B C D के पास जाने से किस तरह का एन्युटी रेट आपको मिलेगा।
अच्छा।
अच्छा, अकॉर्डिंगली आप चूज़ कर सकते हैं। और एन्युटी रेट सबका एक नहीं है, उसमें काफ़ी वेरिएशन भी है। मतलब एन्युटी फॉर लाइफ किसी ने लिया तो एन्युटी फॉर लाइफ में आ, सबका जो रेट है एक नहीं है। एक एक फंड का, एक एक इंश्योरेंस कंपनी का एक एक अलग अलग रिटर्न है, क्योंकि उनका प्रोडक्ट जो है, उनका प्रोडक्ट आईआरडीए अप्रूव करते हैं और उन लोग अपने प्रोडक्ट डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के थ्रू वो इंश्योरेंस कंपनी वो प्रोडक्ट मार्केट में छोड़ते हैं। तो अगर वो सोचे कि हाँ हम ज़्यादा दे सकते हैं तो ज़्यादा देंगे। तो हम भी ये सजेस्ट करते हैं कि आप एन्युटी सर्विस प्रोवाइडर चूज़ करने के पहले आप देख लीजिए कौन सा इंश्योरेंस कंपनी जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा एन्युटी दे रहा है।
Just look at it, sir. Zero to hundred in five seconds flat.
Really?
आपकी है?
तुम्हें भी अपने बुढ़ापे में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है तो अभी से नेशनल पेंशन सिस्टम में इन्वेस्ट करो।
नेशनल पेंशन सिस्टम ये 60 की उम्र तक पैसे बचाता और बढ़ाता है और फिर उन्हीं पैसों को हर महीने सैलरी की तरह आप तक पहुँचाया जाता है।
One eight zero zero one one zero seven zero eight W W W dot P F R D A dot O R G dot I N.
और website?
National pension system में इन्वेस्ट करने से टैक्स भी बचता है सर।
National pension system.
आज एनपीएस दिवस भी है, पेंशन दिवस आज हम मना रहे हैं, पहला पेंशन दिवस। अब पीएफआरडीए की जो भूमिका है एज ए रेगुलेटर, चूँकि आप वित्तीय स्थिरता पर भी आपका बहुत ही अहम रोल है, आज की जो वर्तमान परिस्थिति है अर्थव्यवस्था की, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कोरोना के महामारी में हमने देखा कि बहुत इंपॉर्टेंट हो गया था। आप कॉर्पस भी बहुत बड़ी संख्या में अभी आप हैंडल करने की स्थिति में हो सकता है ये आगे चल कर के दस गुना बीस गुना ये कॉर्पस हो। आप कितने तैयार हैं कैपेसिटी बिल्डिंग के तौर पर, एज एन रेगुलेटर कितने तैयार हैं?
हाँ, ये बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि देखिए हमारा भी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ रहा है।
ये नहीं कि हमारे सिर्फ कस्टमर बेस बढ़ रहा है या एसेट बेस बढ़ रहा है, हम लोग खुश हैं, लेकिन इसके साथ एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे ऊपर है। तो एक तो है हम लोग अपने पेंशन फंड मैनेजर्स को रेगुलर बेसिस में उन लोग को सुझाव देते हैं कि ठीक है आपके पास इंडिपेंडेंस है इन्वेस्ट करने का, लेकिन ये सोच के चलिए कि ये अल्टीमेटली रिटायरमेंट कॉर्पस है, सोच समझ के इसको इन्वेस्ट कीजिएगा।
हम्म। हम्म।
आपके जो बेंचमार्क है, बेंचमार्क के ऊपर जो है रिटर्न आपको देना है और आपके सिक्योरिटी ऑफ द फंड जो है पैरामाउंट है, इसके ऊपर और कुछ नहीं है। At the same time regulatory level में भी हम लोग जो है कैपेसिटी बिल्डिंग कर रहे हैं। अभी जैसे हम लोग नया रिक्रूटमेंट में जा रहे हैं और फॉर द फर्स्ट टाइम हम लोग जैसे actuaries, not full fledged actuary, मतलब पार्ट एक्चुअरीज जो हैं उन लोग को हम लोग रिक्रूट कर रहे हैं। हम लोग फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स को रिक्रूट कर रहे हैं एकदम लोएस्ट लेवल में, हमारे असिस्टेंट मैनेजर लेवल पे, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अगर पेंशन सेक्टर में सक्सेसफुल होना है तो हम लोग को स्पेशलिस्ट्स भी चाहिए जो हमको और आगे की दिशा में लेके जा सकते हैं। तो कैपेसिटी बिल्डिंग हम लोग कर रहे हैं। एट द सेम टाइम हमारे पेंशन फंड मैनेजर्स को हम लोग ने बोला आप लोग कैपेसिटी बिल्डिंग कीजिए, उसके लिए हम लोग थोड़ा बहुत उनके फंड मैनेजमेंट चार्जेस भी बढ़ाए ताकि उनका बिजनेस वायबल हो और उन लोग मार्केट से मार्केट रिलेटेड रेट पे अपने जो है इन्वेस्टमेंट प्रोफेशनल्स रिक्रूट कर सके। एंड ये सब एक साथ मिलके मेरे को तो लगता है इसका नतीजा अच्छा ही निकल के आएगा। लेकिन हम अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो हमारे सबसे ऊपर है कि रिस्पॉन्सिबल वे में हम लोग इसको करें और सिर्फ हम लोग रेगुलेट ही नहीं कर रहे हैं, हम लोग उसके साथ मार्केट का डेवलपमेंट भी कर रहे हैं, क्योंकि कभी पेंशन के ऊपर इस तरह का कोई रेगुलेटरी बॉडी का सिंगल फोकस पहले कभी नहीं था।
बिल्कुल सही बात है। ये ये जो कार्यक्रम हम लोग कर रहे हैं वो भी इसी दिशा में एक कदम है कि हम हम और ज़्यादा लोगों को इस वित्तीय सुरक्षा का जो के जो हथियार हैं उसके साथ जोड़ना चाहते हैं, पूरी व्यवस्था के साथ जोड़ना चाहते हैं। लेकिन सर, जब हम लंबी अवधि के निवेश की बात करते हैं हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर में हो, तो हमें लगता है कि बाहर के सॉवरेन फंड्स और बाहर के पेंशन फंड्स आकर के भारत में इन्वेस्ट करें। क्या हम उस दिन की कल्पना कर सकते हैं कि आज से 10-15 साल बाद हम भी इतने बड़े पेंशन फंड लेकर के बैठेंगे जो अपने देश के इंफ्रास्ट्रक्चर में साथ ही दूसरे जगह भी इन्वेस्टमेंट कर पाएँगे?
हाँ, क्यों ना ऐसा हो, क्योंकि हम कभी नहीं ये सोचते हैं कि आज का जो स्थिति है वो भी आज 10-15 साल तक चलेगा, क्योंकि 10-15 साल पहले पीएफआरडीए में भी शायद कोई सोच नहीं पाया था आज ये स्थिति बन पाएगा कि हम लोग के पास साढ़े चार करोड़ कस्टमर है, छः लाख साठ हज़ार करोड़ के ऊपर हमारे जो है एसेट बेस है, ये कोई सोच नहीं पाया था। तो इसीलिए मैं भी सोचता हूँ कि जैसे हमारे एसेट बेस बढ़ेगा गवर्नमेंट भी सोचेंगे, हम लोग भी रेगुलेटरी बॉडी से भी सोचेंगे, धीरे धीरे हम लोग का जो है ओवरसीज़ इन्वेस्टमेंट भी अलाउड हो। एट द सेम टाइम हमारे यहाँ भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर में हम लोग कंटिन्यूअसली इन्वेस्ट कर रहे हैं। हमारे कॉर्पोरेट बॉन्ड के जो विंडो है उसके ज़रिए हम लोग रेगुलरली इन्वेस्ट करते हैं और हमारे जो टोटल फंड साइज़ है उसके कम से कम सत्रह से अट्ठारह परसेंट प्रतिशत जो है इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टेड है। उसमें पावर सेक्टर है, रोड है, पोर्ट है, हर तरह के जगह में हम लोग इन्वेस्ट कर चुके हैं। उससे अच्छा रिटर्न भी आ रहा है और हम लोग को भी ये अच्छा लगता है कि ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर का ग्रोथ है उसके एक भागीदार हम लोग भी हैं।
टैक्स के लिहाज से ये जो प्रोडक्ट्स हैं क्या और भी अट्रैक्टिव हम कर सकते हैं? अभी क्या स्थिति है, क्या हम लोग ट्रिपल ई हैं या फिर बाद में जो करते हैं उसमें वो ई ई टी सिस्टम्स में आते हैं?
ये मैं थोड़ा क्लैरिफाई करना चाहता हूँ, लोगों के आ, ये एक आ, सोच हो सकता है कि शायद ये ई ई टी है, ऐसा नहीं। आप देखिए, जब आप इन्वेस्ट कर रहे हैं पचास हज़ार तक तो छूट मिल रहा है। एंटायर एक्युमुलेशन, जो पूरा एक्युमुलेशन का पार्ट है वो एक्युमुलेशन पार्ट आपका टैक्स फ्री है और लास्ट में जो विड्रॉल है उसमें क्या है ना, पूरा हंड्रेड परसेंट टैक्स फ्री है। इसमें है क्या कि साठ परसेंट सिर्फ हम लोग विड्रॉ करने के लिए देते हैं और फोर्टी परसेंट जो है हम लोग एनुइटी में लगाने के लिए देते हैं।
हम्म, हम्म।
लेकिन जब कोई लगाता है फोर्टी परसेंट पैसा एनुइटी में, ये टैक्सेबल नहीं है, उसमें से कुछ टैक्स नहीं काटा जाता है। एनुइटी का रिटर्न जब आता है वो टैक्सेबल होता है। लोग इसको कंफ्यूज कर जाते हैं, मान लीजिए एक ईपीएफ के साथ। आज ईपीएफ का हंड्रेड परसेंट दिया जाता है हाथ में, वो टैक्स फ्री है। लेकिन देखिए एक ईपीएफ का कॉर्पस भी कोई तो अपने हाथ में रखेगा नहीं या बैंक में रखेगा नहीं। इवन बैंक में भी रखेंगे उसका जो इंटरेस्ट आएगा एक लिमिट के बाद वो भी टैक्सेबल हो जाता है। तो कॉर्पस का जो रिटर्न है ऑलवेज that is taxable, उस हर टाइम में टैक्सेबल होता है। लेकिन जब आपके हाथ में मिल रहा है, क्या वहाँ टीडीएस हो रहा है या कोई दूसरे तरह का टैक्स है? नहीं है।
आज के दिन जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, चार करोड़ की इतनी बड़ी फैमिली है आपकी, कुछ कहना चाहेंगे आप?
हम तो चाहेंगे कि हम पहले तो आप लोग को धन्यवाद देंगे क्योंकि आप लोग आए, हमारे साथ ज्वाइन किए और ज़रूर आप लोग जो हैं ये एनपीएस चाहे एपीवाई का जो भी बेनिफिट आप लोग ले रहे हैं, लेकिन एपीवाई और एनपीएस का बेनिफिट लेने के साथ साथ इसमें और क्या-क्या फ़ायदा है, स्पेशली एनपीएस में क्या-क्या फ़ायदा है, वो थोड़ा काइंडली उसको नज़र रखिए और अकॉर्डिंगली आप इससे और भी ज़्यादा फ़ायदा ले सकते हैं। और दूसरे जो हैं, ये आप जो हैं ऑलरेडी इसका बेनिफिट जब आपको मिल रहा है, आप कम से कम, कम से कम पाँच जो है आपके जान पहचान लोगों को बोले कि भाई एनपीएस एक अच्छा स्कीम है, मैं खुद ले चुका हूँ और ख़ुद जो है इस तरह का रिटर्न हमको मिल रहा है और मैं खुश हूँ। तो इससे जो है वर्ड ऑफ माउथ से भी इसका बहुत बड़ा एक पब्लिसिटी होगा, क्योंकि यहाँ जो कमी एक ही चीज़ का है वो है पब्लिक अवेयरनेस का।
और आप जो है थोड़ा अगर हमारे एनपीएस का एक एम्बेसडर के हिसाब से काम करेंगे तो ज़रूर हमको लगता है हर घर में पेंशन पहुंचने में पीएफआरडीए समर्थ होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। और हमें उम्मीद है कि जो आपने लक्ष्य बनाया है कि हर परिवार में कम से कम एक, और कम से कम एक क्यों, एक से ज़्यादा भी अगर सदस्य हैं तो वो एनपीएस का लाभ उठाएं। और जिस तरह से आपने कहा कि दो सौ दस रुपये से आप शुरुआत कर सकते हैं और एक आंकड़ा on on the back of the envelope अगर आप कैलकुलेशन करते हैं कि एक लाख किसी को पेंशन चाहिए तो उसको पंद्रह हज़ार रुपये का, looking at the market condition of course, पंद्रह हज़ार रुपये का मंथली कंट्रीब्यूशन देना पड़ सकता है। तो वो अट्रैक्शन भी, मतलब एक अट्रैक्टिव ये ऑप्शंस भी लोगों के पास मौजूद है। बहुत बहुत धन्यवाद वक्त निकालने के लिए। आज के बहुत ही महत्वपूर्ण दिन और आज का दिन जो पेंशन दिवस के रूप में पहली बार मनाया जा रहा है, वित्तीय आज़ादी के लिए, वित्तीय स्वतंत्रता के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और जीवन की साँझ में आपको किसी के ऊपर निर्भर न रहना पड़े, आत्मनिर्भरता के लिए भी ये काफ़ी ज़रूरी है कि आप अभी से थोड़ा-थोड़ा बचाना शुरू कीजिए, एनपीएस में इन्वेस्टमेंट करना शुरू कीजिए। और ये बहुत ही आसान है। युवा लोग मोबाइल के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए आराम से अपने अपने घर पे बैठ करके आप E N E N P S जो है उसका भी लाभ उठा सकते हैं। और बैंक में जा कर के आप अपना, अगर आप इस स्थिति में नहीं हैं तो आप अटल पेंशन योजना, जिसका हम लोग जिक्र कर चुके हैं इस कार्यक्रम में, उसका भी फ़ायदा उठा सकते हैं। फिलहाल इस खास कार्यक्रम में सिर्फ इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
Just look at it, sir. Zero to hundred in five seconds flat.
Really?
आपकी है?
तुम्हें भी अपने बुढ़ापे में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है तो अभी से नेशनल पेंशन सिस्टम में इन्वेस्ट करो।
नेशनल पेंशन सिस्टम ये साठ की उम्र तक पैसे बचाता और बढ़ाता है और फिर उन्हीं पैसों को हर महीने सैलरी की तरह आप तक पहुंचाया जाता है।
One eight zero zero one one zero seven zero eight.
और website?
W W W dot P F R D A dot O R G dot I N. National pension system में इन्वेस्ट करने से टैक्स भी बचता है सर।
National pension system.